सो हेलो गाइज, कैसे हैं? I hope कि आप अच्छे होंगे। तो गाइज आज के इस वीडियो के अंदर मैं अपना जो एक्सपीरियंस है वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। वीडियो के अंदर कोई प्रैक्टिकल मैं आपको नहीं दिखाने वाला, सिर्फ ऑडियो से बताने वाला हूँ कि मेरे पास जो फ़ोन आया था उसमें मैंने क्या क्या काम किया और कैसे उसकी जो प्रॉब्लम थी उसको मैंने सोल्व किया, पूरा कंप्लीट बताने वाला हूँ। अगर इस ऑडियो को आप कंप्लीट सुन लेते हैं तो गाइज आप अपना जो एक्सपीरियंस है उसको इंक्रीज़ कर लेंगे, आपका जो नॉलेज है वो इंक्रीज हो जाएगा। इसलिए गाइज ये जो ऑडियो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए गाइज आपको शुरू से लेकर एंड तक आपको इसको सुनना चाहिए। तो चलिए गाइज वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए गाइज मेरे पास एक फ़ोन आया था रेडमी का एस टू और कस्टमर जब मेरे पास लेके आया तो उसका कहना था कि इसके अंदर आवाज़ की प्रॉब्लम है, फ़ोन के अंदर आवाज़ नहीं आ रही है, जब कॉलिंग कर रहे हैं तो ना तो आवाज़ जा रही है और ना उस पर आ रही है। तो गाइज मैंने जब चेक किया तो उसका जो रिंगर है वो काम कर रहा था, उसके अंदर म्यूजिक की आवाज़ आ रही थी, रिंगटोन की आवाज़ आ रही थी, लेकिन जब कॉल कर रहे थे तो उस टाइम पे उसका जो ईयर स्पीकर है उसमें कोई भी साउंड नहीं आ रहा था और माइक से कोई भी जो आवाज़ है वो नहीं जा रही थी। तो उस कंडीशन में गाइज जब मैंने फ़ोन को ओपन किया और ओपन करने के बाद सबसे पहले मैंने जो ईयर स्पीकर है उसका जी आर वैल्यू नोट किया। तो जी आर वैल्यू नोट किया तो गाइज जी आर वैल्यू मुझे वहाँ पे कंप्लीट देखने को मिला। तो उसके बाद मैंने क्या किया कि उसका जो स्पीकर आता है ईयर स्पीकर उसको चेक किया, वो भी मुझे ओके मिला। और उसके बाद मैंने एक बार फिर से फ़ोन को पैक किया और चेक किया तो सेम प्रॉब्लम आ रही थी। तो उसके बाद मैंने क्या किया कि फ़ोन के अंदर सिम डाल के कॉलिंग पे फ़ोन को लगाया और उसके बाद मैंने जो ईयर स्पीकर है उस पर वोल्टेज चेक किया तो वहाँ पे कम्प्लीटली जो वोल्टेज है वो बन रहे थे। ठीक है, अब वहाँ पे जी आर वैल्यू भी आ रही है और वोल्टेज भी बन रहे हैं, फिर भी जो ऑडियो की आवाज़ है वो नहीं आ रही थी। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगा कि इसकी जो आई सी है उसमें प्रॉब्लम हो सकती है, ऑडियो की जो आई सी है उसमें प्रॉब्लम हो सकती है। तो उसके बाद मैंने क्या किया कि borneo को ओपन किया और ओपन करने के बाद गाइज जब मैंने उसके अंदर देखा तो वो गाइज उसका जो ऑडियो का सेक्शन है वो गाइज पीएम के अंदर था, यानी कि ईयर स्पीकर माइक और स्पीकर, ईयर स्पीकर माइक और रिंगर का जो सेक्शन है वो गाइज पीएम आईसी के अंदर दिया हुआ था। और रिंगर की जो आईसी थी वो एक छोटी आईसी अलग मतलब लगाई गई थी और जो पीएम से कनेक्टेड थी, लेकिन ईयर स्पीकर और माइक डायरेक्टली पीएम से कनेक्टेड थी। तो मैंने सोचा कि कहीं ना कहीं इस आईसी के अंदर प्रॉब्लम है, अगर मैं इसको चेंज कर देता हूँ तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो डायरेक्ट मैंने उस आईसी को उठाया और उसके बाद गाइज मैंने उसको चेंज कर दिया। चेंज करने के बाद गाइज जब मैंने फ़ोन को ऑन करके चेक किया तो सेम कंडीशन में बना हुआ था, फ़ोन के अंदर सेम प्रॉब्लम बनी हुई थी। कोई भी जो ऑडियो की आवाज़ है जो कॉलिंग पे करते हैं कोई भी आवाज़ मुझे सुनाई नहीं दे रही थी और ना माइक की आवाज़ आ रही थी। तो मैंने सोचा कि हो सकता है कि मैंने जो यहाँ पे आईसी लगाई है इसमें पहले से कोई प्रॉब्लम हो। तो उसके बाद मैंने फिर से फ़ोन को ओपन किया और वो दोबारा से जो पीएम आईसी थी उसको मैंने यहाँ पे चेंज किया। चेंज करने के बाद जब मैंने फ़ोन को चेक किया तो सेम कंडीशन बना हुआ था, कोई भी उसके अंदर जो चेंजेस हैं वो देखने को नहीं मिले। तो उसके बाद मुझे शक हुआ कि हो सकता है फ़ोन के अंदर जो हेडफोन है उसकी प्रॉब्लम हो सकती है। कई बार देखा है गाइज हमने कि हेडफोन की जो प्रॉब्लम आती है तो कई बार हेडफोन का जो सिंबल है वो फ़ोन के अंदर दिखाई नहीं देता, लेकिन आवाज़ बंद हो जाती है। तो मैंने जब ईयरफोन का जो जैक है उसको देखा तो वो थोड़ा वाटर डैमेज लग रहा था, इसलिए गाइज मैंने उसको निकाल लिया। निकालने के बाद मैंने जब चेक किया तो सेम कंडीशन बनी हुई थी, उसमें कोई भी चेंजेस मुझे देखने को नहीं मिले। उसके बाद मैंने जम्फर वगैरह कुछ किए, लेकिन उससे कोई भी जो सॉल्यूशन वो नहीं निकल रहा था।
उसके बाद गाइज मेरे दिमाग में एक चीज़ आई कि चलो एक बार मैं पीएम को उठाता हूँ और उसके बाद ईयर स्पीकर की जो लाइन है उसको ट्रेसिंग करता हूँ, कंटिन्यूटी चेक करता हूँ आईसी के पैड तक कि वो कंटिन्यूटी है या फिर नहीं है। तो मैंने आईसी को उठाया, उठाने के बाद ईयर स्पीकर के जो लाइन है उसको मैंने ट्रेस किया आईसी के पैड तक, तो वो मुझे एकदम बिल्कुल ओके मिली, उसमें कोई भी जो प्रॉब्लम मुझे देखने को नहीं मिल रही थी। तो यहाँ पे मुझे समझ नहीं आ रहा था कि इसके अंदर प्रॉब्लम है कहाँ पर है। एक तो आईसी को मैंने यहाँ पे चेंज कर दिया, ईयरफोन जो सेक्शन है उसको भी मैंने यहाँ पे देख लिया, लेकिन फिर भी फ़ोन के अंदर जो आवाज़ है वो नहीं आ रही थी और मैंने स्पीकर वगैरह सब कुछ चेंज कर लिया, फिर भी आवाज़ नहीं आ रही थी। उसके बाद मैंने एक बार फ़ोन को पैक किया और चेक किया तो सेम कंडीशन के अंदर फ़ोन बना हुआ था। क्योंकि गाइज आपने देखा होगा कि कई बार ईयरफोन की जो प्रॉब्लम आती है तो उसमें रिंगर बजता है, लेकिन माइक या स्पीकर बंद हो जाता है। तो मुझे शक हुआ था उस पर, तो जैक मैंने निकाल लिया, सब कुछ चेक किया, लेकिन फिर भी इसका जो प्रॉब्लम वो सोल्व नहीं हुआ। तो उसके बाद गाइज मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं, क्योंकि जी आर वैल्यू एकदम ओके आ रही है, आईसी के पैड तक मैंने ट्रेसिंग कर लिया वो भी ओके है, वोल्टेज भी बन रहे हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ रही थी कि आ, मैंने सोचा कि चलो इसका जो सीपीयू उसको निकालते हैं और उसको रिबॉल कर सकते हैं, क्योंकि हो सकता है कि इसके अंदर डाटा और क्लॉक की जो लाइन है उसमें कोई प्रॉब्लम हो। लेकिन यहाँ पे गाइस जब मैंने कॉलिंग पे फ़ोन को लगाने के बाद जब वोल्टेज चेक किया तो वहाँ पे वोल्टेज बन रहा था। इसका मतलब कि डाटा और क्लॉक की लाइन भी ठीक है, वहाँ से जो आउटपुट या इनपुट है वो निकल रहा है, जिसकी वजह से वहाँ पे वोल्टेज बन रहा है। लेकिन यहाँ पे मेरा शक यही था कि कहीं ना कहीं सीपीयू के अंदर प्रॉब्लम हो सकती है, सीपीयू को रिबॉल कर देंगे तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो गाइज फाइनली मैंने डिसीजन लिया कि चलो इसका जो सीपीयू उसको निकाल के रिवॉल्व कर देते। जब मैं सीपीयू को रिवॉल्व करने लगा तो उससे पहले मेरे दिमाग में एक चीज़ आई कि इसके अंदर एक बार फ्लैशिंग भी करके देख लेते हैं। तो मैंने फ़ोन को पैक किया और पैक करने के बाद जब मैंने फ़ोन को ऑन करके देखा कि कौन सा वर्जन इसमें डला हुआ, तो फ़ोन के अंदर टेन वर्जन काम कर रहा था। तो उसके बाद गाइज मैंने एक लेटेस्ट जो फर्मवेयर है उसको डाउनलोड किया और लेटेस्ट फर्मवेयर डाउनलोड करने के बाद मैंने फ़ोन को फ्लैश कर दिया। और फ्लैशिंग करने के बाद गाइज जब मैं मैंने फ़ोन को पैक करके और जब चेक किया तो फ़ोन के अंदर जो प्रॉब्लम थी वो सोल्व हो गई। यानी फ़ोन के अंदर जो माइक की आवाज़ नहीं जा रही थी और स्पीकर ईयर स्पीकर काम नहीं कर रहा था, वो दोनों स्पीकर काम करने लग गए और ऑडियो का जो सेक्शन है वो बिल्कुल ओके हो गया। अब देखिए गाइज ये जो चीज़ है ये एक छोटी सी चीज़ है, लेकिन ये गाइज एक्सपीरियंस को काफ़ी इंक्रीज़ कर देती है। देखिए मैंने बोर्ड पे क्या क्या काम कर दिया, मैंने दो से तीन बार आईसी को चेंज कर दिया, सीपीयू निकालने निकाल के रिबॉल करने वाला था, लेकिन उससे पहले दिमाग में आया कि चलो एक बार फ्लैशिंग करके देख लेते हैं। जब मैंने फ़ोन को फ्लैशिंग किया, फ्लैशिंग करने के बाद जो भी फ़ोन के अंदर जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई। तो एक फ्लैशिंग से जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई और मैंने सोचा भी नहीं था कि ऐसी प्रॉब्लम फ़ोन के अंदर आ सकती है, क्योंकि गाइस देखने में जो प्रॉब्लम लग रही थी वो हार्डवेयर से लग रही थी, लेकिन एक्चुअल में वो जो प्रॉब्लम थी वो सॉफ्टवेयर में थी। ठीक है, पहले मैंने हार्डवेयर चेक किया, उसके बाद मैंने उसमें फ्लैशिंग किया। अगर फ्लैशिंग नहीं करता तो सीपीयू निकाल के रिबॉल कर देता, तब भी गाइस वो प्रॉब्लम सेम बनी रहती।
तो गाइज ये एक छोटा सा मेरा एक्सपीरियंस है जो मैंने आपके साथ शेयर किया। वीडियो के अंदर मैं आपको प्रैक्टिकल नहीं दिखा पाया क्योंकि गाइज वीडियो के काफ़ी लंबा हो गया था। कई बार मैंने उस पर मैं मतलब ट्राई किया लेकिन वो बन नहीं पाया सेट, इसलिए गाइज उस वीडियो को मैंने बीच से कट कर दिया, इसलिए मैं आपको दिखा नहीं पाया। लेकिन गाइज अगर आपने इस वीडियो ऑडियो को यहाँ तक अगर सुना है तो कहीं ना कहीं आपका जो नॉलेज है वो इंक्रीज ज़रूर हुआ है, क्योंकि गाइज एक्सपीरियंस काफ़ी बड़ी चीज़ होती है। अब मैंने बोर्ड के ऊपर इतना काम कर दिया और एक छोटी से काम की वजह से फ़ोन ओके हो गया। एक छोटी सी प्रॉब्लम थी, अगर मैं सबसे पहले उसमें फ्लैशिंग कर लेता तो हो सकता है कि उसकी जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो जाती, लेकिन देखने में यही लग रहा था कि उसमें हार्डवेयर की प्रॉब्लम है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो गाइज ये ऑडियो अगर आपको ज़रा सा भी पसंद आया तो कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताना, और आपके साथ कभी ऐसा हुआ है तो गाइज कमेंट के अंदर ज़रूर बताना। और आने वाले वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो गाइज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन आपको कंटिन्यू मिलता रहे। काफ़ी अच्छी नॉलेज के साथ जो वीडियोज़ हैं वो आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिए गाइज।